राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम के तहत एक परीक्षा में मूक बधिर पाए गए 16 बच्चों का हाल ही में कॉकलियर इम्प्लांट सर्जरी सफलतापूर्वक की गई है। राज्य स्तरीय सुलह समझौते के तहत धंतोली के Nelson mother and child care अस्पताल में सर्जरी की गई। जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी योगेश कुंभेजकर ने शनिवार को वास्तविक अस्पताल में बच्चों और उनके माता-पिता से मुलाकात की और उनसे बातचीत की। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत पूरे जिले में राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम लागू किया गया है। इसके तहत हर साल 38 स्वास्थ्य जांच टीमों के माध्यम से आंगनबाड़ी एवं स्कूल में शून्य से अठारह वर्ष तक के सभी बच्चों का निःशुल्क स्वास्थ्य परीक्षण किया जाता है। उन्हें निःशुल्क स्वास्थ्य देखभाल मुहैया कराई जाती है। कॉकलियर इम्प्लांट सर्जरी कराने वाले सभी बच्चे अब अपने माता-पिता के चेहरे पर संतुष्टि सुन और देख सकेंगे। सर्जरी करने वाले doctor Manohar Shan, doctor Prashant Naik, doctor Shrimati Naik, audiologist Neelu Somani के साथ कुंभेजकर ने बातचीत की। चिकित्सा विशेषज्ञों की राय है कि बच्चे जन्म से ही बहरे होते हैं, उनका निदान और उपचार जल्द ही करने की जरूरत है। जन्म से बधिर बच्चों के माता-पिता अपने नजदीकी ग्रामीण अस्पताल, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, उपकेंद्र, राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम टीम से संपर्क कर जानकारी उपलब्ध कराएं। ऐसी अपील मुख्य कार्यपालन अधिकारी कुंभेजकर ने की है। राज कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी, BCN news.